इसरो के कमाल की चर्चा पूरी दुनिया में है, लेकिन इसरो ने जब ये लॉन्चिंग की तो सबने घर पर बैठ के देखा, कुछ लोग वहाँ जाकर देखने वाले थे। तो हमारे साथ एक ऐसे व्यक्ति मौजूद थे जो इसरो के लॉन्चिंग पैड के पास मौजूद थे और सब कुछ इन्होंने अपनी आँखों से देखा। कह रहे थे कि एक हज़ार बुलेट जैसे खड़ा करके एक साथ एक्सेलरेट कर दिया गया हो। कैसा एक्सपीरियंस था और चंद्रयान-3 को लेकर क्या अपडेट है?
देखिए मैं लॉन्च पैड से करीब तीन से चार किलोमीटर दूर है मीडिया सेंटर जो है, मैं वहाँ बैठा हुआ था।
हम्म। हम्म।
वहीं से सारे मीडिया वाले छत पे जा कर के उसकी लॉन्च लॉन्चिंग देखते हैं। वहाँ पे उन्होंने मार्क कर रखा है छत पे लाइन खींच के कि लॉन्च पैड वन इधर है, लॉन्च पैड टू इस तरफ है और किस तरफ से लॉन्चिंग हो रही है, आपको बस उस डायरेक्शन में कैमरा घुमा लेना है, आपको उधर ही देखना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये रॉकेट सीरियसली भारी था, ये भीम का था, फैट बॉय बोलते हैं इसको इसरो में प्यार से।
हम्म। हम्म।
और ये गया है तो वो बात सही है कि एक हज़ार नहीं, मुझे तो लगता है कि एक लाख बुलेट एक साथ खड़ी करके स्टार्ट किया जाए और उनको एक्सेलरेट किया जाए तो जो साउंड निकलेगा वैसा साउंड ये दे रहा था, गरज रहा था एकदम तेज़ी से।
हाँ। हम्म।
और ये गर्जना जो थी ये भारत के विज्ञान की सफलता की गर्जना थी।
हम्म।
वो क्रॉस करते हुए जा रहा था और पूरा आइलैंड जो है वो कुछ 180 वर्ग किलोमीटर का आइलैंड है, वो पूरा आइलैंड उस टाइम हल्का सा भूकंप के झटकों जैसा कांपता है।
हम्म। हम्म।
आप मीडिया सेंटर के अंदर अगर आप अपनी कुर्सी पे भी बैठे हैं तो उसमें भी वाइब्रेशन आपको महसूस होती है।
हम्म।
और जो अपडेट की बात है, फिलहाल <clears throat> पंद्रह तारीख को पहली ऑर्बिट मैन्यूवरिंग की गई थी, उसकी कक्षा बदली गई थी।
हम्म।
जो अपोजी है वो इकतीस हज़ार छः सौ पचास से बयालीस हज़ार इकतालीस हज़ार छः सौ चार किलोमीटर के आसपास की गई थी।
हम्म।
कल शाम को फिर दूसरा ऑर्बिट मैन्यूवरिंग हुआ है, <clears throat> वो 173 किलोमीटर का जो नज़दीकी दूरी थी, पेरिजी जिसको बोलते हैं, उसको बढ़ा करके इन्होंने 226 किलोमीटर किया है।
हम्म। हम्म। किया है।
अब कल आ, मतलब आज 17 है, 18 जुलाई को दोपहर में किसी समय इसरो जो है वो थर्ड ऑर्बिट मैन्यूवरिंग करेगा।
हम्म। हम्म।
अब जितने भी ऑर्बिट्स बदलेंगे वो सब लंबी दूरी के होंगे, मतलब वो अपोजी बदला जाएगा।
हाँ। तो यानी जो ऑर्बिट बदलने का काम है वो वक्त वक्त पर ये कर रहा है और पाँच ऐसे पूरे चक्कर लगने हैं, जो तीसरा जो ऑर्बिट है वो कल बदला जाएगा, यानी कक्षा तीसरी कल बदली जाएगी।
हाँ। हम्म।
लोग पूछ रहे हैं ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर, <clears throat> अमेरिका सीधा भेजता है, भारत घुमा के क्यों भेज रहा है?
हम्म।
क्योंकि जैसे ही अगर आप ट्विटर खोलेंगे, सोशल मीडिया कोई भी कुछ भी खोल लीजिए, लोग कह रहे हैं कि इसरो इतना घुमा कर क्यों चाँद तक अपने चंद्रयान-3 को भेज रहा है, सीधा क्यों नहीं भेज रहा है?
हम्म।
तो इसका जवाब क्या है? और क्योंकि लोग खूब लिख रहे हैं इस पे, भर भर के इस पे सवाल जो है उठाए जा रहे हैं कि इसरो ऐसा क्यों कर रहा है।
हम्म।
तो आप इसको ज़्यादा बेहतर समझा पाएँगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या तकनीक है इसके पीछे, क्या वजह है?
देखिए, ऐसा नहीं है कि नासा सारे जो डीप स्पेस मिशन हैं, जो सुदूर या गहरे अंतरिक्ष में भेजे जाते हैं, जो मंगल हो गया या नेपच्यून हो गया या जुपिटर के लिए, बृहस्पति के लिए, चंद्रमा नज़दीक है और उनके पास ताकतवर रॉकेट्स हैं।
हम्म। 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 हाँ।
ताकतवर रॉकेट का मतलब हो गया कि वो हमारे जीएसएलवी से ढाई गुना तीन गुना बड़े रॉकेट, उस पर पैसे भी ज़्यादा लगते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब अगर हमारा रॉकेट <clears throat> तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ में तैयार हो रहा है तो उनका रॉकेट जो इससे तीन से चार गुना ज़्यादा कीमत में तैयार होता है।
हम्म। हम्म।
और कई बार तो रॉकेट की वर्थ इतनी ज़्यादा होती है कि उतने में भारत के दो मिशन पूरे हो जाएंगे।
हम्म।
तो जब इतना ताकतवर रॉकेट होगा तो आप सीधे जो है आप उसको लूनर ट्रांजिट ट्रेजेक्टरी जो है, आप वो पांच चक्कर नहीं लगाएंगे धरती का, आप सीधे उसको बीच के हाईवे पे डाल देंगे, वो चांद के उस पे, तो वो वहाँ तक डालते हैं।
हम्म। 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 हाँ, हाँ। हाँ। हम्म।
लंबी दूरी का जो भी स्पेस ट्रेवल होता है स्पेसक्राफ्ट का, उसमें भी वो यही तरीका अपनाते हैं जो इसरो अपनाता है, क्योंकि उनको भी एक पर्टिकुलर सोलर ऑर्बिट चाहिए होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब पृथ्वी से मंगल या बृहस्पति के लिए कोई यान भेजा जाता है <clears throat> तो बीच की दूरी को सोलर ऑर्बिट कहते हैं, जब वो सूरज के उसमें चलता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
इस दूरी को कवर करने के लिए वो स्लिंग शॉट लेते हैं, वो स्लिंग शॉट ही बोलते हैं जो घुमा करके आगे फेंका जाता है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
आ, हमारे यहाँ वो स्लिंग शॉट को हिंदी में कहते हैं गुलेल की तरफ फेंक देना, कि एक जगह से हाँ पीछे खींचा और आगे स्पीड में भेजा।
हाँ, पीछे आ, हाँ, और फिर आगे गया।
तो पीछे खींचने का मतलब वो जो प्रोपल्सन हुआ, पीछे की तरफ आपने प्रोपल मतलब रॉकेट का इंजन ऑन किया, रॉकेट की स्पीड बढ़ी, अचानक से वो आगे बढ़ गया।
हम्म। हम्म।
तो वो भी ये फॉलो करते हैं।
हाँ।
इसरो भेज सकता है, इसरो सीधा भी भेज सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर 300 करोड़ में काम हो रहा है तो हज़ार करोड़ या 1200 करोड़ खर्चा करने की क्या ज़रूरत है?
हम्म। हम्म।
उस खर्चे को हम लोगों के वेलफेयर में यूज़ कर सकते हैं।
हम्म।
हम उसमें तीन या चार ऐसे सैटेलाइट्स बना सकते हैं जो सही मौसम की जानकारी दे, जो अर्बन डेवलपमेंट के भलाई के लिए उसमें काम आ जाए, या कार्टोग्राफी के जो सैटेलाइट्स होते हैं जो निगरानी के लिए होते हैं, सड़कें बनानी हो गई, नहर बनाना हो गया, या नेविगेशन सैटेलाइट बना सकते हैं, कम्युनिकेशन सैटेलाइट बना सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक पर्टिकुलर रॉकेट पे इतना खर्चा करने का मतलब नहीं है।
हम्म। हम्म।
<clears throat> इसलिए इसरो किफ़ायती है और पूरी दुनिया में जाना जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा जो पॉइंट है घुमा के भेजने का,
हम्म।
उसका एक बहुत साधारण सा और बड़ा अच्छा सा उदाहरण है कि आप कभी चलती ट्रेन या बस से उतरते हैं, धीमी धीमी जब होती है, या मेट्रो से या लोकल से, आप मेट्रो से तो नहीं लेकिन मुंबई लोकल में देख लीजिए या बस देख लीजिए, तो जब वो थोड़ी धीमी होती है तो आप उसके चलने वाली दिशा की तरफ कूदते हैं।
हम्म। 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 हाँ, उल्टा नहीं कूदते।
उल्टा अगर आप कूदेंगे तुरंत गिरेंगे हंड्रेड परसेंट, लेकिन सामने की तरफ जाएंगे उसकी गति की तरफ तो फिफ्टी परसेंट चांसेस कम हो जाते हैं, आप संभाल लेते हैं खुद को।
हम्म। हम्म। आप संभाल लेते हैं खुद को। हम्म।
यही फॉर्मूला धरती के साथ इसरो जो है वो अपने रॉकेट्स के लिए यूज़ करता है। हम यहाँ बैठे हैं, हमें पता नहीं चल रहा है कि हम हर समय 1600 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से घूम रहे हैं, क्योंकि ये हमारी धरती की गति है जो अपनी धुरी पे घूमते समय होती है।
हम्म। हम्म।
अब इसको अगर आप <clears throat> 24 घंटे में देखेंगे तो ये करीब चालीस हज़ार या उससे ज़्यादा पार कर जाएगी,
हम्म।
या 4 लाख के आसपास शायद। तो अब ये 1600 किलोमीटर की स्पीड जो है ये ऑलमोस्ट सुपरसोनिक के करीब पहुंच जाती है।
हम्म। हाँ।
अगर आप इस गति से, इस गति के अगेंस्ट किसी को, उसके ग्रेविटी के अगेंस्ट किसी को सीधा भेजेंगे तो उसके गिरने का और दिशा भटकने का चांस ज़्यादा रहता है, बढ़ जाता है।
हम्म। बढ़ जाता है।
इसलिए ये क्या करते हैं, थोड़ी दूर तक तो वो दिखता है सीधा जा रहा है, थोड़ी देर के बाद हर रॉकेट, चाहे वो नासा छोड़े, रशिया छोड़े, चाइना छोड़े या India छोड़े, वो हमेशा पूर्व की दिशा की ओर जाता है, धरती के डायरेक्शन में, <clears throat> धरती जिधर मूव कर रही है उस डायरेक्शन में।
हम्म। धरती के
तो ये हम इसरो के वैज्ञानिक जो है ना, ये बेनिफिट उठाते हैं धरती के मूवमेंट का, उसके ग्रेविटेशनल फोर्स का।
हम्म। हम्म।
अगर आप <clears throat> पानी है, पानी में आप सीधा कूदेंगे ऐसे जाएंगे, लेकिन आप ऐसे कूदेंगे तो आपके अंदर जाने के जो चांस है वो बहुत कम हो जाता है।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। चोट भी लगेगा आपको।
तो नहीं, उसमें ज़्यादा खतरा है अंदर जाने का।
हाँ। हाँ।
ऐसे अगर आप हैं, कोई नाव क्यों नहीं ऐसी बनाई जाती कि वो गहरे में जाएगी ना, वो ऐसी ही रखी जाती है तैरे।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो रॉकेट को इसी तरह से वो ग्रेविटेशन की जो ग्रेविटेशन का जो समंदर है ना, उसका बेनिफिट उठाते हुए ऐसे घूमते हुए वो चलाते हैं। ये बेसिक कॉन्सेप्ट।
ये तस्वीर आपने देखी?
हाँ
इस इस तस्वीर के बारे में पहला रिएक्शन क्या था? क्योंकि आप लोग तो ज़मीन से बैठ के देख रहे थे, ये किसी ने फ्लाइट से, चेन्नई से ढाका जा रही फ्लाइट से बनाया गया था।
हाँ, ये चेन्नई से नब्बे किलोमीटर है श्रीहरिकोटा का आइलैंड, जहाँ से वो टेक ऑफ हो रहा है।
हम्म। ये वाला इलाका।
हाँ हाँ, और <clears throat> ये किसी हाँ, वो जो जो भी फ्लाइट थी उसके पायलट ने ये कहा कि आपके बाएं तरफ,
हाँ।
ये आप अगर वीडियो ध्यान से देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि बाएं तरफ का विंडो जो है, इंजन पीछे की तरफ है, बाएं तरफ के विंडो से आपको ये नज़ारा दिख रहा है।
हम्म हम्म। हम्म।
उसने ये कहा था कि भारतीय स्पेस एजेंसी जो है इस समय इतिहास रच रहा है और आपके बाईं तरफ वो दिख रहा है, तो आप इस नज़ारे को देख सकते हैं। और
क्योंकि अगर खिड़की इस तरफ होती तो वीडियो शायद इस तरफ से दिखता।
हाँ, वो उल्टा होता।
हाँ।
सेम वीडियो दो या तीन महीने पहले नासा के एक लॉन्च के साथ आया था।
हम्म।
उस समय भी किसी ने स्पेस से उसकी लैंडिंग थी, वो लैंड कर रहा था, तब उसने नासा के एक लॉन्च को हाँ, ऐसे ही कैप्चर किया था।
हाँ। मिशन को कैच किया था। हाँ।
और किस्मत देखिए ये नज़ारा हम लोगों को ये देखने को मिल रहा है और बहुत ही वायरल वीडियो है ये इस टाइम, इसको इसको लोग प्रेफर देख भी रहे हैं और एंजॉय भी कर रहे हैं।
हाँ। हाँ, ये इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत वायरल है। हाँ। कह रहे हैं कि धरती से तो सबने देखा, आसमान से देखिए कैसे है।
एग्जैक्टली, आप ये चीज़ कभी गौर करें,
और जो आप कह रहे थे ना कि जब रॉकेट जाके जब ना हाँ।
वो इंक्लिनेशन आपको 90 किलोमीटर के बाद से दिखने लगता है।
दि, दिखने लगता है।
साठ बासठ किलोमीटर के बाद जब पहला स्ट्रैप ऑन, उसका नीचे का जो दो बड़े बड़े इंजन दिख रहे हैं, वो साठ बासठ किलोमीटर की हाइट पे जाके अलग हो जाते हैं।
हाँ। हाँ।
और उसके बाद बचता है सिंगल स्टेज का सेकंड स्टेज, वो थोड़ा आगे सौ डेढ़ सौ किलोमीटर तक ले जाता है।
हम्म। हम्म।
फिर थर्ड स्टेज होता है क्रायोजेनिक।
हम्म।
क्रायोजेनिक इंजन उसको एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर किलोमीटर की दूरी पे ले जा करके सेपरेट हो जाता है, फिर अंतरिक्ष आगे बढ़ता रहता है।
हम्म। अब क्योंकि रॉकेट जैसा हम देखते हैं नीचे, जो तस्वीर हम दिखाएँगे आपको कि रॉकेट होता है और लंबा आपको दिखाई दे रहा है, साइड में आपके फ्यूल्स वाले इंजन दिखाई देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
जो असल रॉकेट जब ऑर्बिट पे पहुँचता है तो कैसा दिखता है?
रॉकेट बेसिकली 170 180 किलोमीटर के बाद नहीं रहता, उसका उसका काम वहाँ ख़त्म है, उसके सारे पार्ट्स नीचे गिर चुके होते हैं।
क्या बचता है फिर? खत्म है।
सबसे पहले गिरता है स्ट्रैप ऑन, जो साइड में दो लगे थे, पी एस एल वी में चार पाँच छः लगे होते हैं, एस एस एल वी में नहीं है, और G S L V M K two में भी चार लगे हैं, जो एल वी एम थ्री से पहले वाला, मतलब G S L V mark three से पहले का जो रॉकेट है वो है, इसमें दो है।
हम्म, साइड में होता है, हाँ। हाँ, हाँ। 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 हाँ।
ये दोनों बहुत ही पावरफुल स्ट्रैप ऑन है, फोर्स करते हैं, ये समंदर में गिर जाते हैं बंगाल की खाड़ी में।
हम्म।
आप ये खास बात है कि मैं एक तो पूर्व दिशा मैंने बताया कि पूर्व दिशा में जाते हैं, और ज़्यादातर लॉन्च पैड्स दुनिया के पूर्व दिशा में ही है।
हम्म।
जिस भी देश में है वो पूर्वी तट पे है, तट के पास है, ताकि अगर स्ट्रैप ऑन गिरे भी तो नुकसान नहीं हो, समंदर में गिरे, और उस समय जो है नोरैड घोषित कर देते हैं।
हम्म। हम्म।
ये एक तरह का आ, हाँ, ये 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 स्ट्रैप ऑन है, ये गिर जाते हैं।
ये इसी की बात कर रहे थे आप? ये हाँ। हम्म।
और अब ये पहला स्टेज है, इसके बाद जो है,
हाँ। हाँ। ये वो उस वक्त की तस्वीरें हैं जो इसरो ने जारी की थी।
हाँ, जब ये असेंबल यूनिट से जाता है, ये देखिए एल वी एम जो थ्री लिखा हुआ है बीच में, ये फर्स्ट स्टेज है, और सेकंड स्टेज उसका वो क्रायोजेनिक इंजन हो गया, बट बेसिकली उसको वहाँ पे थर्ड स्टेज भी बोल रहे हैं, क्योंकि स्ट्रैप ऑन का भी स्टेज काउंट होता है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
और ऊपर जो है नोज जो है वो वो पूरा खुल जाता है, जब क्रायोजेनिक अलग क्रायोजेनिक अलग होने से पहले ही वो खुल जाता है।
हम्म। खुल जाती है। खुल जाएगा।
हाँ,
और फिर जो आपका जो मेन सिस्टम है, हाँ, हाँ, हाँ।
बेसिकली हीट शील्ड बोलते हैं उसको, तो वो हीट शील्ड जो है वो बचाता है सैटेलाइट्स को किसी भी तरह के रेडिएशन से और कोई मान लीजिए टेक ऑफ के समय कोई जीव जंतु इस तरह पक्षी या कोई रास्ते में प्लेन आ जाए, हालांकि ऐसा होता नहीं है।
हाँ। हाँ।
एक साथ जब भी लॉन्चिंग होती है तो इंटरनेशनल यूनियन ऑफ एस्ट्रोनॉमी जो है और लॉन्चेस जो हैं उनको ये हाँ नो फ्लाइंग जोन होता है।
घोषित कर देता है कि वो नो फ़्लाइट जोन कर देता है।
इंडियन नेवी और कोस्ट गार्ड के लोग जो होते हैं वो बे ऑफ बंगाल में तैनात हो जाते हैं।
स्ट्रैप्स गिरते हैं तो वो भी देख रहे होते हैं।
हाँ, तो वो देखते हैं।
हम्म।
इस बार भी देखा उन्होंने, तो वो सेफ्टी मेजर्स रखे जाते हैं।
हाँ।
लास्ट टाइम अभी जो आपका स्पेस एक्स का स्टारशिप की लॉन्चिंग थी, बे ऑफ बंगाल जो है बंगाल की खाड़ी, उसमें सिक्योरिटी इसलिए रखी जाती है।
हाँ।
मैं कहानी इसलिए बता रहा हूँ कि अभी जो स्पेस एक्स के सबसे बड़े रॉकेट, नासा का जो सबसे बड़ा रॉकेट था एस एल एस, उस जिसके जिससे आर्टेमिस मिशन पूरा करेंगे, वो चंद्रमा और मंगल पे एस्ट्रोनॉट्स भेजेंगे, उसकी कई बार लॉन्चिंग टली है, लेकिन लास्ट जो लॉन्चिंग थी उससे ठीक पहले वाली लॉन्चिंग क्यों टली गई थी,
हम्म। हाँ। हम्म। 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 क्यों डाली गई?
उसकी कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। आ, मेरे ख्याल से बगल में शायद पैसिफिक ओशन है, प्रशांत महासागर है, वो नोरैट घोषित था, वहाँ किसी को जाना नहीं था।
हाँ। हम्म। हम्म।
यूएस नेवी और यूएस कोस्ट गार्ड्स वहाँ ड्यूटी कर रहे थे।
हम्म।
कोई ज़्यादा जोश में आया बंदा है, वो स्पीड बोट लेकर के समंदर में उतर गया
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसको नेवी ने और कोस्ट गार्ड ने पीछा किया है, दौड़ाया है पकड़ने के लिए।
हम्म।
उसको तीन चार घंटे उसने लोगों को परेशान किया है। इस चक्कर में स्टारशिप की लॉन्चिंग रोक दी गई थी उस दिन, नेक्स्ट डे फिर की गई।
इतना बड़ा मिशन।
एग्जैक्टली, वो रॉकेट इतना बड़ा है, मतलब आ, हमारे रॉकेट्स तो <clears throat> पाँच मंजिला छः मंजिला ऊंची बिल्डिंग, सबसे ऊंचा जो है वो पी एस एल वी ही है,
हम्म।
Sorry G S L V mark two है, तिरपन मीटर का। ये जो था ये करीब करीब तिरालीस मीटर।
जो चंद्रयान टू में था जीएसएलवी
नहीं, ये इसी से भेजा गया था।
इसी से भेजा था।
हाँ, जी एस एल वी से अभी इस तरह के स्पेस मिशन नहीं भेजे गए हैं।
अच्छा।
वो ज़्यादातर हैवी जो सैटेलाइट्स होते हैं कम्युनिकेशन के और नेविगेशन के, वो भेजे जाते हैं।
हम्म।
जी सेट जी सेट सैटेलाइट सीरीज़ जो है,
हाँ जी सर। जब हम लोग कम्युनिकेशन के नब्बे के आसपास सेटेलाइट भेजे थे तब शायद इस्तेमाल हुआ था।
जी सेट अभी मार्क टू रिसेंट का है, 2001 से वो मेरे ख्याल से स्टार्ट हुआ है, 2001 से आसपास, और 15 लॉन्चेस हुए हैं उसके, जिसमें से तीन या चार जो हैं वो अनसक्सेसफुल थे।
हम्म। हम्म। यही यही इसी में होता है आपका जो मैं
हाँ, ये हीट शील्ड है, नो नोज फील्ड है रॉकेट का, और छोटा लोगो भी है उसमें दिख रहा है।
हम्म। हम्म।
ये इस तरह से लॉकिंग होती है और बारीक काम है।
हम्म। बहुत सालों का मिशन है और और इतने सारे लोग एक साथ कलेक्टिवली काम कर रहे हैं तब जाके तैयार होता है।
हाँ हाँ
जो लॉन्चिंग होती है जो जिस जिसको हम भेजते हैं वो कहाँ रहता है इसमें?
हाँ, ये इसी में, इस वो हीट शील्ड के अंदर ही रहता है, वो पैक्ड होता है, इसको पेलोड फेयरिंग बोलते हैं।
इसी के अंदर रहता है। हाँ। हाँ अब इसको इसको रोक दिया जाए इस तस्वीर को क्योंकि हम लोग बात कर रहे थे कि क्यों सीधा नहीं जाता है तो ये बहुत समझना है कि ये जो रास्ता ये हम देख रहे हैं ये पृथ्वी है ये चंद्रयान-3 हो गया और फाइनल स्टेज में यहाँ पर जाके सब कुछ जब नीचे आया तो स्ट्रैप नीचे आ गए दोनों ऐसे सेकंड स्टेज भी खत्म हो गया।
हम्म जी हम्म हाँ हम्म
अब यहाँ से कैसे शुरू होता है काम? ये धरती, अब जरा समझाइए इसको एक बार।
देखिए, धरती से जो ये एक <clears throat> अंडाकार ऑर्बिट है, हाँ, इसको यहाँ पर जो है ये धरती का सबसे नज़दीकी पॉइंट है।
हाँ। ठीक है।
मतलब रॉकेट उड़ा, उसने सैटेलाइट को धरती की सतह जो है उससे करीब 173 किलोमीटर ऊपर छोड़ दिया।
हम्म। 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 सबसे पास का ये हाँ।
अब सैटेलाइट सबसे पास का एरिया है। चूँकि हमें लंबा जाना है इसलिए ये अंडाकार ऑर्बिट बनाते हैं और ये पेरिजी बोलते हैं इसको।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ।
ये जो है सबसे दूर की दूरी, जो सबसे मतलब धरती की सतह से जो सबसे लंबी दूरी होती है, इसको एपोजी बोलते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
ये भी एपोजी है, ये भी है, मतलब ये सबसे लंबी दूरी है।
हम्म।
अब पहले राउंड में उसने रॉकेट रॉकेट ने चंद्रयान-3 को 173 किलोमीटर गुणे, गुणा कहने का मतलब लंबी दूरी, ये पेरिजी हो गई 173 किलोमीटर की पेरिजी, और सबसे लंबी दूरी एक सौ इकतीस हज़ार छः सौ कुछ किलोमीटर की वो एपोजी हो गई।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। एपोजी। हम्म।
अब पांच राउंड है, मतलब ये पांच हो गए।
हम्म।
पहला राउंड में एपोजी बदला गया है, जो इकतीस हज़ार छः सौ किलोमीटर से बढ़ा करके इकतालीस हज़ार छः सौ चार किलोमीटर के आसपास किया गया है।
हम्म। हम्म। यानी अब इस पाथ पर जो है चंद्रयान-3 जो है वो घूम रहा है।
अभी इस पाथ पे है, हाँ, ये सेकंड सेकंड ऑर्बिट पे है, सेकंड ऑर्बिट में है।
हम्म। सेकेंड ऑर्बिट पे। और कल जो है इसको इस पे किया जाएगा, तीसरे पे।
हाँ, तीसरे पे किया जाएगा। अब एपोज, अभी देखिएगा मज़ेदार बात यह है कि जो सेकंड ऑर्बिट है इसमें सिर्फ पेरिजी बदली है, 173 से 226 किलोमीटर उन्होंने किया है।
हम्म। थोड़ा दूर किया यहाँ पे।
थोड़ा सा दूर है वो, यहाँ पे दिखाना थोड़ा सा मुश्किल है, है ना।
हाँ।
लेकिन ये अब जो थोड़ा सा इंजन ऑन किया उन्होंने कुछ 42 सेकंड का, उसमें इसको आगे बढ़ने की गति मिल गई, आगे बढ़ा और ये सेकंड वाले ऑर्बिट में यहाँ आ गया, तो इससे दूरी एपोजी भी बढ़ गई।
हम्म। हम्म। हाँ।
अब इसकी सिर्फ अपोजीज बढ़नी है, तीन चार पाँच, पांचों बार इसकी सिर्फ अपोजी बढ़ाई जाएगी।
हम्म।
यहाँ आएगा और यहीं से शॉर्ट होगा, वो सेम रहेगी।
और ये दूरी 216 वाली वो सेम रहेगी।
वहाँ से सिर्फ इंजन ऑन किया जाएगा अलग अलग टाइमिंग के हिसाब से, 40 सेकेंड, एक मिनट, सवा मिनट, कितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से।
हम्म। हम्म।
तो जितनी देर इंजन ऑन किया जाएगा वो उतना लंबा ऑर्बिट पकड़ लेगा ऐसे सर्कल में, और ये बढ़ते बढ़ते पांचवें राउंड तक 31 जुलाई तक टारगेट ये है, हो सकता है उसके पहले हो जाए।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
आ, पहले अगर हो जाता तो एक लाख किलोमीटर की अपोजी उनको चाहिए इसरो वैज्ञानिकों को।
हम्म। हाँ।
तब वो जो लूनर ट्रांसफर ट्रेजेक्ट्री है, मतलब ये जो हाईवे है हमारा एक्सप्रेसवे, इस पे चंद्रयान आएगा, इस पे आ पाएगा, मैनूवर किया जाएगा।
हम्म। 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 उसकी लॉन्चिंग होगी, आएगा, मैन्यूवर किया जाएगा। हाँ।
और उसके बाद फिर सेम प्रोसेस यहाँ पे होगा।
वहां पे, हाँ।
अब यहाँ पे ब्लू लाइंस दिख रही हैं, एक दो तीन चार पाँच सर्कल्स हैं।
हम्म। हम्म।
पांचवें सर्कल के बाद ये मुझे लगता है सत्रह अगस्त के आसपास।
यहाँ पे उल्टा लेकिन प्रोसेस होना चाहिए, जैसे पहले हम सबसे आखिरी में इसको दूर भेज रहे हैं।
नहीं, अभी ये अभी ये वैसे ही घूमेगा।
हाँ।
डी बूस्टिंग होती है, बूस्ट करना मतलब आगे बढ़ाना, डी बूस्टिंग का मतलब हो गया स्लो डाउन करना।
हाँ। स्लो डाउन करना,
तो इंजन को अपोजिट फोर्स करेंगे तो स्पीड कम होगी, ऑर्बिट धीमे धीमे कम होता जाएगा, है ना।
हाँ। ठीक है। हम्म।
और जब ये नज़दीक पहुंचेगा तो फाइनल डीबूस्टिंग राउंड होगी करीब 17 अगस्त के आसपास।
हम्म।
वहाँ पर ये जो ग्रीन लाइन दिख रही है, फिर ये 100 किलोमीटर के सर्कुलर ऑर्बिट में घूमना शुरू करेगा और वहीं से प्रोपल्सन मॉड्यूल जो है और चंद्रयान वो सेपरेट हो जाएंगे।
हम्म। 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 ये मुझे लगता है ये वो आखिरी होगा जब 100 किलोमीटर पूरा कर लेगा तो यहाँ से जो है
हाँ, उसके बाद प्रोपल्सन मॉड्यूल जो है वो 100 किलोमीटर के सर्कल में घूमता रहेगा।
हम्म
Chandrayaan-3 का जो विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर है वो 100 गुणे तीस के ऑर्बिट में डाला जाएगा, मतलब उसकी डिस्टेंस कम की जाएगी।
हम्म। हम्म।
और ये प्रोसेस करने में 5 दिन लगेंगे, 3 से 4-5 दिन लगेंगे।
हाँ। हाँ।
23 अगस्त को उसकी लैंडिंग जो है वो पौने छः बजे के आसपास तय की गई है, अगर सब कुछ सही रहा तो, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक का सफ़र पौने छः बजे, चार पाँच बज के सैंतालीस मिनट का समय है।
हाँ। हाँ। तो तेईस तारीख को पाँच बजे पौन छः बजे। हम्म।
अगर यहाँ से यहाँ तक आने में सब कुछ सही रहा तो।
हम्म। और उसके बाद लैंडिंग होगी। अगर मान लीजिए सब कुछ सही नहीं रहेगा तो क्या होगा फिर?
फ्यूल हो सकता है इंजन ऑफ हो जाए तो जिस ऑर्बिट में घूम रहा है उसी ऑर्बिट में घूमता रहेगा, इंजन से संपर्क नहीं हो पा रहा, वो ऑन नहीं हो पा रहा है, तो मैनुअली करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी ये ऑटो मोड में वो घूमता रहता है, जब इन्हें इंजन ऑन करना होता है तब यहाँ से कमांड देते हैं।
ठीक है। ठीक है। हम आगे बात करें उससे पहले एक चीज़ और समझाइए। फ़िल्म में हमने देखा मंगलयान में बताया जाता है कि यहाँ जैसे ही पहुँचता है आपका यहाँ हम इंजन बंद कर देते हैं।
हम्म। हाँ।
फिर वो क्योंकि ढलान पे है तो आता है इससे हम अपना फ्यूल बचा लेते हैं और कम फ्यूल में हम ज़्यादा दूरी तय कर पाते हैं।
हम्म। हाँ। हाँ।
इकोनॉमी की जो हम बात कर रहे थे।
हाँ, हाँ।
तो ये कैसे होता है और कहाँ जाके होता है?
ये बेसिकली डिपेंड करता है कि वो डिसाइड कहाँ करते हैं कि हमें इंजन ऑन कहाँ करना है, वो इसरो साइंटिस्ट डिसाइड करते हैं।
हाँ।
बेसिकली डिसाइड जो स्टार्टिंग पॉइंट है
एसओजी पे ही होता है।
पेरीजी पे, वहाँ पे स्पीड को बूस्ट करते हैं या घटाते हैं, वहीं पे वो डिसाइड होता है, क्योंकि वहीं से आपको एंगल मिलता है लंबा, स्लिंग वहीं से आएगा, वो जो आप छोड़ रहे हैं वो वहीं से छूटेगा और ये आगे बढ़ता चला जाएगा।
पेरजी पे। हम्म। हटाते हैं। हाँ। स्लिंग यहीं से आएगा आप। हाँ।
उसका तरीका यही है कि इतने सेकंड अगर हम गाड़ी चला के छोड़ देते हैं स्पीड खींच करके, तो आप देखते हो ना कई बार पेट्रोल कम होता है बाइक में तो आदमी थोड़ा सा तेज घूम बढ़ा करके उसके बाद फिर बंद कर देता है, तो डेढ़ दो किलोमीटर तक गाड़ी खिसकती चली जाती है।
हाँ। हम्म। हाँ बंद कर देता है। खींचेगा हाँ।
सेम प्रोसेस है।
सेम प्रोसेस है।
हाँ,
तो अब बताइए कि मान लीजिए जो हम बात कर रहे हैं कि अगर ऐसा नहीं होता है, अगर सॉफ्ट लैंडिंग नहीं होती है या फिर उस वक्त सब कुछ ठीक नहीं होता है, जो विंडो है तेईस तारीख को तकरीबन सवा छः साढ़े छः के आसपास का, तब क्या होगा? क्या क्या कंडीशंस हो सकते हैं?
तो पहले ये जानना जरूरी है कि प्रॉब्लम्स क्या क्या आ सकती हैं।
हाँ।
पहली प्रॉब्लम ये आ सकती है कि किसी तकनीकी वजह से संपर्क टूट जाए।
ठीक है।
दूसरी ये हो सकती है कि इंजन स्टार्ट नहीं हो।
ठीक है।
जब आ, आपको Orbit Manoeuvre करना है, आपको इंजन फायर करना है, उस टाइम कमांड नहीं जाए, तो फिर जब तक वो अगला सर्कल घूम के आ नहीं जाएगा वहाँ पे उसी पोजीशन पे, तब तक का इंतज़ार करना पड़ेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो एक दिन दो दिन जो भी होगा वो आगे बढ़ जाएगा।
ठीक है।
क्योंकि जिस ऑर्बिट में अभी Chandrayaan-3 घूम रहा है, मान लीजिए आपके पास वो आया, आपको फायरिंग करनी है, आपने इंजन फायर किया, वो नहीं हुआ, वो उसी ऑर्बिट में अगला चक्कर लगा के आएगा एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन के बाद।
हम्म। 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 ठीक है।
आप फिर ट्राई करोगे तो एक दिन दो दिन आगे बढ़ेगा।
हाँ।
मंगलयान के समय में ऐसा हुआ था, एक ऑर्बिट मैन्यूवरिंग उनकी डैमेज हुई थी, उन्होंने उसको फिर से ठीक किया था।
हम्म। हम्म।
वो एक प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम यह है कि जो लंबी दूरी है, हाईवे है जो
हम्म। हम्म। Lunar transfer trajectory.
Lunar transfer trajectory, इसको यहाँ पे इन्होंने लूनर ट्रांसफ़र ट्रेजेक्ट्री बोला है, बट ये बेसिकली सोलर ऑर्बिट है।
हम्म।
इसमें सौर तूफान का इम्पैक्ट हो सकता है, एस्टेरॉइड्स आ सकते हैं, मेटेरॉइड्स छोटे पत्थर स्पीड में चलने वाले आ सकते हैं, कोई पुराना सैटेलाइट बीच रास्ते में हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह की चीज़ों के टकराने का रिस्क रहता है, वो बचाया जा सकता है।
हम्म।
तीसरी प्रॉब्लम ये है कि वो लूनर ऑर्बिट कैच करेगा कि नहीं।
हम्म।
अगर वो उसने कैच कर लिया तब तो ये ऑर्बिटिंग होगी, नहीं तो वो आगे क्रॉस कर जाएगा, फ्लाई बाई हो जाएगा, वो गायब हो जाएगा।
हम्म।
उससे फिर संपर्क करना, उसे वापस बुलाना, वो बहुत ही कठिन काम है, कठिन है, बहुत कठिन है, वो ना के बराबर पॉसिबल है।
हम्म। चैलेंजिंग काम है, हाँ। हम्म।
तो ये है। अब मान लीजिए ये सारा कुछ हो जाता है, वो ऑर्बिट कैच भी कर लेता है, तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट फेज है प्रोपल्सन मॉड्यूल और लैंडर मॉड्यूल का सेपरेट होना, सौ घोड़े वाले ऑर्बिट में आना, वहाँ सेपरेट होना।
हम्म। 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 हम्म।
फिर Chandrayaan-3 का विक्रम लैंडर जो है उसको सौ गुणे तीस किलोमीटर का जो ऑर्बिट है वो थोड़ा छोटा होता है, आ, उसमें डालना आ, बहुत पास हो जाएगा, और उसको फिर लैंड कराना, ये कठिन काम है।
हम्म। हम्म। तो बहुत पास हो जाएगा चंद्रमा के। हाँ। हम्म।
तो साँसें अटकी रहेंगी, अभी तेईस तारीख तक साँसें अटकी रहेंगी।
हाँ।
और इस टाइम जो है बेंगलोर का स्ट्रैक सेंटर जो है, जो सैटेलाइट टेलीमेट्री और ट्रैकिंग का काम करता है, वो पूरा नज़र रख रहा है।
हाँ। हाँ। हम्म।
ऑस्ट्रेलिया के सेंटर्स हैं वो नज़र रख रहे हैं, ट्रैक कर रहे हैं बाकायदा।
हम्म। हम्म।
तो अब देखिए उसमें कितना मतलब ट्रैकिंग है, प्रॉपर है।
हम्म।
नए सेंसर्स लगाए गए हैं, नए सिस्टम्स लगाए गए हैं, नेविगेशंस की चीज़ें लगाई गई हैं।
हम्म। हम्म।
अब ये सारे जो यंत्र हैं उम्मीद है कि बेहतर परफॉर्मेंस देगा।
हम्म।
सौ से ज़्यादा तो लैंडर की टेस्टिंग हुई है, ड्रॉप टेस्टिंग।
हम्म।
सौ से ज़्यादा बार लैंडर को अलग अलग स्पीड से ड्रॉप करके दिखाया, गिरा करके देखा गया है कि ये मजबूत है कि नहीं।
ऊपर से ड्रॉप किया गया। हाँ।
तो इस बार उसके टांगों को भी बड़ा मजबूत बनाया गया है।
अच्छा, ऐसा क्या लगाया गया टांगों में जो इसमें मजबूत बनाया गया है?
मेटल के बारे में तो इसरो ने डिस्क्लोज नहीं किया है, लेकिन जो भी मेटल होगा वो रीइंफोर्स्ड होगा।
हम्म। हाँ।
जो आर्मी में जिस तरह के मेटल्स यूज़ होते हैं उनके हथियारों में उस तरह का मेटल होगा।
हम्म। हम्म।
और जो इतना शॉक बर्दाश्त कर ले, उतनी हीट, उतना रेडिएशन बर्दाश्त कर ले,
माहौल भी तो अलग है ना, धरती और चाँद पे दोनों माहौल अलग।
एकदम अलग है। टेम्परेचर माइनस दो सौ के ऊपर चला जाता है,
तो उस कंडीशन में भी मेट
उसमें सरवाइव करने लायक मटेरियल होना चाहिए।
हाँ।
प्लस लैंडर में इंजन कम किया गया है, पिछली बार पाँच थे, चार नीचे की तरफ, चार और बीच में एक था।
हम्म। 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 हम्म।
इस बार वो बीच वाला इंजन नहीं है। वो इसी वजह से कि कि हुआ ये कि पिछली बार जो है वो चार में से एक इंजन ने काम करना बंद कर दिया था।
हम्म।
अब वो फिर गोल घूमने लगा, दिशा बदल गई, मुंह के बल नीचे आ रहा।
हम्म। हम्म।
अब उसमें जो मेन इंजन था बीच वाला, उसने ज़्यादा फोर्स दे दिया तो वो क्रैश लैंड हुआ, हार्ड लैंड हुआ। क्रैशिंग, क्रैश लैंडिंग बोलते हैं, बट क्रैश लैंडिंग थी नहीं, वो हार्ड लैंडिंग थी।
हार्ड लैंडिंग थी, क्योंकि सॉफ्ट और हार्ड की बात होती है।
हाँ, वो हार्ड लैंडिंग थी। और क्रैश लैंडिंग का मतलब ख़त्म हो गया पूरी तरह से।
क्रैश मतलब ज़मीन के लिए ज़्यादा बेहतर है। हाँ।
हार्ड लैंडिंग में स्ट्रक्चर बचा है, सेफ है, हम बस उससे संपर्क नहीं कर पा रहे, मटेरियल है, अब वो बस इनएक्टिव है।
हाँ। हाँ।
क्रैश लैंडिंग में तो चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं।
हम्म।
और ये बात कई बार लोगों ने, इसरो साइंटिस्ट ने भी, मतलब इवन फॉर्मर साइंटिस्ट थे इसरो चीफ राधाकृष्णन सर, उन्होंने भी ये डिफाइन किया था कि हार्ड लैंडिंग है, ये क्रैश लैंडिंग नहीं है।
नहीं है।
क्रैश लैंडिंग में कुछ बचता नहीं है, हार्ड लैंडिंग में बचा होता है, इंटैक्ट होता है, बट एक्टिव नहीं होता, वो काम नहीं कर सकता।
हाँ। हम्म। हम्म।
इस बार इन्होंने क्या किया, चार इंजन नीचे रखे हैं लैंडिंग के लिए और आठ इंजन साइड साइड में रखे हैं नेविगेशन के लिए।
बारह इंजन।
हाँ, नेविगेशन के लिए, हाँ, वो दिशा बदलने के लिए दाएं जाना है कि बाएं जाना है।
बारह इंजन। हम्म।
और रॉकेट में और सैटेलाइट जो स्पेसक्राफ्ट होते हैं उनमें टेक्निक बड़ी अलग होती है।
हम्म। हम्म।
आप गाड़ी चलाते हो तो आपको बाएं घूमना है तो आप बाएं स्टीयरिंग घुमाते हो।
हम्म।
रॉकेट में ऐसा नहीं होता।
हम्म।
रॉकेट में अगर आपको बाएं जाना है तो आपको दाहिने इंजन ऑन करना पड़ेगा, उसको स्टीयरिंग इंजन बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
दाहिनी तरफ का इंजन ऑन होगा, बाएं का ऑफ होगा, तो इधर के फोर्स से रॉकेट ऐसे घूमेगा।
ओ।
ये सिस्टम चलता है। स्टीयरिंग इंजन का कमाल बहुत ज़रूर, मतलब वो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। मुझे याद है 16 या 17 अप्रैल 2010 की बात है, पहला क्रायोजेनिक इंजन इसरो अपना स्वदेशी बना करके लॉन्च कर रहा था।
हम्म। हम्म।
मैं वहीं पे था श्रीहरिकोटा में। उनका राइट हैंड साइड का स्टीयरिंग इंजन जो है वो फेल हो गया था, वो काम नहीं कर रहा था।
हम्म।
तो रॉकेट थोड़ी दूर तक तो सीधा गया है, उसके बाद वो बे ऑफ बंगाल की तरफ घूम के वापस आने लगा था।
हम्म।
तो इसरो में एक एक अधिकारी ऐसे होते हैं, एक साइंटिस्ट ऐसे होते हैं जिनके पास ये ताकत होती है कि वो एक लाल रंग का बटन होता है जिसको वो दबा करके रॉकेट को हवा में उड़ा सकते हैं।
हम्म।
वो कितने भी करोड़ों रुपए का मिशन क्यों ना हो, लोगों का नुकसान नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो रॉकेट अगर नीचे आ करके बंगाल की खाड़ी मतलब लॉन्च पैड के आसपास घनी आबादी का इलाका है, सुलूर पेटा कस्बा है, और वो जो एरिया है वो आंध्रा और तमिल के बॉर्डर है।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप पुलिकट बर्ड सेंचुरी है, पानी भरा हुआ है, बंगाल की खाड़ी से निकल के पानी भरा है, तो वो सेंचुरी आधा आंध्रा में आधा तमिलनाडु में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब रॉकेट कहीं भी अगर ज़मीन पे गिरेगा तो नुकसान ही करेगा, इतना फ्यूल है।
हाँ, नुकसान ही करे।
तो हाँ, तो वो उसको उन्होंने डिस्ट्रक्ट कर दिया।
हाईली कंबस्टिबल फ्यूल होते हैं।
उन्होंने दो बार या एक बार ऐसा किया है। हाँ, हवा में रॉकेट हाँ बर्बाद करना पड़ा था।
किया है जब हवा में ही रॉकेट को उनको बर्बाद करना पड़ा हो। लेकिन ये बहुत दिलचस्प है कि अगर जिस तरफ मुड़ना है उस तरफ का इंजन बंद करना होता है, दूसरी तरफ का चालू करना चालू करना होता है।
दूसरी तरफ का ऑन करना होता, हाँ
तो अगर लेफ्ट जाना है तो आपको राइट का इंजन ऑन करना है और राइट जाना है तो लेफ्ट का।
एग्जैक्टली, वो वो स्टीयरिंग इंजन, उसी उसको स्टीयरिंग इंजन बोलते हैं।
और पिछली बार जो उसने क्या किया था कि सारे इंजन ठीक थे, बीच वाले ने फोर्स ज़्यादा दे दिया।
फोर्स दे दिया था, एक इंजन साइड का वो गड़बड़ हो गया था, तो उसने जब काम करना बंद कर दिया, अभी अभी चार हैं मान लीजिए, चारों संतुलित तरीके, मतलब चार पहिए आपके गाड़ी के ठीक चल रहे हैं, अचानक से एक पहिया सामने का वो गड़बड़ हो जाता है, तो गाड़ी की गति तुरंत धीमी होती है और आप साइड में लेके जाते हो गाड़ी को, अगर आपकी स्पीड ज़्यादा है तो गाड़ी पलट जाएगी।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। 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 हाँ। सही बात।
वही हुआ, स्पीड जो है वो बीच वाले इंजन से मिल रहा था, वो पलट गया, औंधे मुंह गिरा और ना Rover निकला ना वो काम कर रहा है।
पलट गया। हम्म।
और चंद्रयान <clears throat> दो के ऑर्बिटर ने उसकी तस्वीरें भी जारी की थी, प्लस नासा के एक सैटेलाइट ने भी उसकी तस्वीरें जारी की थी इम्पैक्ट की।
हम्म हम्म।
तो ये है, इस बार इन्होंने ये इंजन नहीं रखा है। और
आपको क्या लगता है इस बार, मतलब क्योंकि आप देखकर, क्योंकि ये जो जितना ट्रैजेक्टरी होगा, तमाम कक्षाएं बदली जाएंगी, ऑर्बिट चेंज होंगे, और जब उसको मून के लूनर ऑर्बिट में डाला जाएगा, वो सब कुछ देखने के बाद एक एक बार, हालांकि चाहता पूरा हिंदुस्तान है कि सर सफल हो, इसमें मतलब कोई दो राय नहीं है, लेकिन हम लोग एक आकलन करते हैं ना कि क्या हो सकता है, क्या, क्या जैसे हम बात कर रहे हैं, क्या होगा, क्या नहीं हो सकता, क्या अच्छा हो सकता है, क्या बुरा हो सकता है।
हाँ,
तो इस तरह से आपको क्या लगता है इस पर, मतलब क्या उम्मीद है, क्योंकि जो बदलाव किए गए हैं ताकि उम्मीदें ज़्यादा हमारी इंटैक्ट रहें।
पिछली बार भी उम्मीदें ज़्यादा थी इसलिए लोग दुखी हुए थे,
हाँ।
इसीलिए इसरो चीफ की आंखों से आंसू निकले थे।
हम्म।
आ, साइंस जो है वो it's all about experiment, fail भी हो सकता है और सक्सेसफुल भी हो सकता है।
चाहते हैं कि सक्सेसफुल हो, सब चाहते हैं, लेकिन जब इतनी ढेर सारी परिस्थितियाँ हैं, आप अंतरिक्ष में यात्रा कर रहे हैं जहाँ के बारे में कुछ भी नहीं पता है, आप धरती पे तो जीवन ढंग से जी नहीं पा रहे हैं, आपका रोज़ का हर दिन ऑफिस में पंगा है, ट्रैफिक जाम है, घर गए तो दूध ख़त्म है, प्याज महँगा हो रहा है, टमाटर महँगा हो रहा है, जीवन में इतनी समस्या है, तो आप सोचिए वहाँ किस तरह की समस्याएँ होंगी।
हाँ। हम्म। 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 कुछ ना कुछ हो रहा है। हाँ। हम्म।
ऐसी नहीं है, बट एक चीज़ जो है वो जर्नी कर रहा है, उसको सूरज का गुस्सा भी झेलना है, रेडिएशन भी झेलना है, मिनिमम टेम्परेचर भी झेलना है और ट्रेजेक्ट्री भी बना के रखनी है कि वो सही जगह पे पहुंच जाए।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
स्पीड भी उसकी चौबीस हज़ार किलोमीटर, चालीस हज़ार किलोमीटर पर आवर की है।
हम्म।
तो ऐसे में समस्याएं बहुत ढेर सारी आएंगी, उनको मैनेज करने की कोशिश इसरो साइंटिस्ट कर रहे हैं। उम्मीद अच्छे की रखनी चाहिए हमेशा, नहीं होता है तो दुखी होने की ज़रूरत भी नहीं है, सफलता मिलेगी क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें बदली गई हैं, उम्मीद ऐसी है।
हम्म। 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 एक आखिरी सवाल कि Chandrayaan-3 से लोगों को, लोगों को क्या फायदा होगा? जो क्योंकि लोग कह रहे हैं ना कि इससे क्या बदल जाएगा, Chandrayaan-3 को लॉन्च कर देगा जब भारत, सॉफ्ट लैंडिंग हो जाएगी, तो हर जगह तो चल रहा है कि हम दुनिया के चौथे ऐसे देश हो जाएंगे जो यहाँ पर लैंड कर रहे हैं, सॉफ्ट लैंडिंग कराएंगे, लेकिन इससे मानव जाति पर क्या असर पड़ने वाला है?
ये सवाल मैंने अभी जो इसरो चीफ है उनसे पूछा था, आ, वो टाल गया उस समय, लेकिन ये सवाल, इसका जवाब बेसिकली ये है कि चंद्रयान या मंगलयान या इस तरह के जो भी मिशन होते हैं, इसमें जिस तरह के पेलोड्स यंत्र लगा के भेजे जाते हैं, उन यंत्रों का जब सक्सेसफुल टेस्टिंग हो जाती है, जब वो सक्सेसफुली काम कर लेते हैं, उन यंत्रों का इस्तेमाल जो है हमारे मौसम, नेविगेशन, अर्थ मैपिंग, उन सैटेलाइट्स में इस्तेमाल किया जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये नहीं है कि चंद्रयान में अगर कोई यंत्र गया है, एक पेलोड गया हुआ है, छोटा सा पीस है जो सिर्फ चंद्रमा का टेम्परेचर या हवा की गति नाप रहा है वहाँ पे, तो वो धरती के सैटेलाइट पे काम नहीं करेगा, वो भी वही काम करेगा।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वहाँ कैमरा भेजा गया तो वही कैमरा यहाँ भी लगाया जाएगा।
हम्म।
अ, मैं एक सैटेलाइट है इसरो की, डिफेंस की है, नाम नहीं लूँगा उसका, लेकिन उसमें एक कैमरा लगा था जो चंद्रयान 2 के ऑर्बिटर में लगाया गया था।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से आम आदमी के लिए वो बेनिफिशियरी मतलब बेनिफिशियल हो सकता है।
हम्म। आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि यहीं से रास्ता खुल जाएगा चंद्रमा का भारत के लिए।
भारत का रास्ता खुल चुका है। अभी जो आर्टेमिस अकॉर्ड हुआ है इसरो और नासा के बीच में, देखिए <clears throat> ये पूरी दुनिया को पता है, एक जो स्पेस वॉर चल रहा है, रशिया एक तरफ है, अमेरिका एक तरफ है और चाइना एक तरफ है।
हम्म। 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 हम्म।
अमेरिका नहीं चाहता कि रशिया और चाइना आगे बढ़ें। <clears throat> रशिया की पोजीशन अभी इस समय ऐसी नहीं है कि वो कोई बड़ा लॉन्च करेंगे, चूँकि यूरोपियन स्पेस एजेंसी के साथ उनका टाई अप था वो बंद है। वो चाइना के साथ कर सकते हैं, लेकिन चाइना के साथ लॉन्चेस की दिक्कत ये है कि अगर वो आ, साल में दस लॉन्च करते हैं तो उसमें से छः या सात फेल हो चुके हैं, है ना।
फेल हो जाते हैं, हाँ।
तो उधर एक रिस्क है। यूएस ये नहीं चाहता कि चाइना उभरे, और चैलेंज है, उसको टक्कर देने के लिए वो India के सपोर्ट में है।
चैलेंज उसके लिए। हम्म।
ये स्पेस पॉलिटिक्स है, इसलिए इन्होंने India को शामिल किया। और नो डाउट India ने अब तक करीब 400 के आसपास फॉरेन सैटेलाइट्स छोड़े हैं सक्सेसफुली, जिसमें से 34 से 35 देश हैं ये कॉमर्शियल सैटेलाइट्स।
हम्म। हाँ। कमर्शियल सैटेलाइट्स।
सबसे बड़ा कॉमर्शियल सैटेलाइट लॉन्चर है दुनिया का, सस्ता है, भरोसेमंद है।
हम्म। हम्म।
आप अगर आप अनसक्सेसफुल लॉन्चेस के लिस्ट निकालो आप इसरो की वेबसाइट पे, तो वो एक या दो परसेंट है
हम्म। हम्म। टोटल लॉन्चेस के।
टोटल लॉन्चेस के कंपैरिजन में। अब 400 में अगर चार फेल होते हैं या 40 फेल होते हैं तो वो परसेंटेज कुछ नहीं है।
हम्म। तो नौ के बराबर है, कुछ नहीं है।
इसलिए India के साथ बढ़ना जो है वो बाकी देशों के लिए मजबूरी भी है और उनकी ज़रूरत भी है।
हम्म।
आप स्पेस एक्स देख लीजिए, वहाँ पे सीनियर पोजीशन पे इंडियन साइंटिस्ट बैठे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
जेफ बेजोस की जो ब्लू ओरिजिन कंपनी है आ, उसमें सीनियर टेक्निकल पोजीशंस पे Indians बैठे हुए हैं।
हाँ।
वर्जिन गैलेक्टिक की चीफ टेक्निकल ऑफिसर इंडियन ही है।
हम्म।
तो और ख़ास बात यह है कि इनमें से दो जगह तो फीमेल ही है, और बाकी हम भूल ही नहीं सकते, ना कल्पना चावला को भूल सकते हैं, ना सुनीता विलियम्स को भूल सकते हैं।
हम्म। हम्म। और अभी जो नया नए मिशन के लिए भी एक नई भारतीय महिला का चुना हुआ है।
हाँ, एक नई इंडियन मूल की हैं, वो चुनी गई हैं। तो Indians का रोल जो है बहुत मेजर है। अभी अगर स्पेस स्टेशन पे इंडियन एस्ट्रोनॉट को लेके जाएंगे तो चार एस्ट्रोनॉट तो अभी ट्रेनिंग में है ही, उनकी ट्रेनिंग चल रही है बेंगलोर में हमारे गगनयान के लिए।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। रशिया से जो वापस आए हैं।
रशिया से वापस आए हैं, गैगरिन सेंटर में ट्रेनिंग हुई थी उनकी।
हाँ।
आ, लेकिन एक चर्चा अभी ये शुरू हुई है कि आ, पुरुष एस्ट्रोनॉट जा चुका है, तो क्यों नहीं इस बार महिला को भेजा जाए, इंडियन वुमेन।
हम्म। हम्म।
तो most probably Indian air force की कोई पायलट, फाइटर पायलट, वही पाँच सात आठ लोग जो हैं जो बहुत फेमस हैं, नाम लेने का मतलब नहीं है क्योंकि कोई भरोसा नहीं उसमें से कौन सेलेक्ट होगा।
हाँ। <laughs> नहीं, नहीं। हाँ।
अगर ऐसा कोई प्रपोजल जाता है,
लेकिन नाम अगर आपको मतलब आप जो जो आपको नाम लग रहा है वही नाम मैं भी सोच पा रहा हूँ, अगर सही बात है तो, जिसकी चर्चा आपने हाल हाल के दो तीन सालों में सबसे ज्यादा हुई है।
वो फाइटर पायलट है, हेलीकॉप्टर पायलट नहीं है, वो फाइटर पायलट है।
हाँ, हाँ। जी, जी।
तो उनके चांसेस बन सकते हैं, मतलब अगर उनको ट्रेनिंग दी जाए तो वो जा सकती हैं।
हम्म।
और ये मेरे ख्याल से एक बड़ा माइलस्टोन होगा और देश के जो सर्वे सर्वा हैं उनको इस चीज़ को करने के लिए आगे बढ़ना चाहिए, वो बढ़ा सकते हैं इसको।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एक माइलस्टोन हो सकता है पूरे देश के लिए।
इस बार गगनयान मिशन में बहुत बदलाव देखने को मिल सकता है और
गगनयान मिशन में बदलाव ऑलरेडी हो रहे हैं लगातार, क्योंकि इंसान को भेजना है और इंसान को भेजने के लिए, हाँ एक चीज़ बड़ी अच्छी है, ये जो रॉकेट अभी गया है ये गगनयान मिशन को सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि इंसानों को भेजने के लिए जिस रॉकेट की ज़रूरत होती है उसको ह्यूमन रेटेड लॉन्च व्हीकल बोलते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये इसके दो पार्ट जो हैं, तीन पार्ट, वो ह्यूमन रेटेड है।
हम्म। हम्म।
ये अभी धीमे धीमे ऐसे टेस्टिंग चलती रहेगी जब तक गगनयान का फाइनल वो नहीं होगा।
हाँ।
ये डिस्क्लोज किए जो इसके स्ट्रैप्स ऑन है और जो इसके बीच का हिस्सा है वो ह्यूमन रेटेड है, मतलब इसी रॉकेट को इम्प्रोवाइज करके गगनयान के लिए रॉकेट बनाया जाएगा।
हम्म। हम्म। ठीक है।
तो सेफ्टी मेजर्स के लिए ह्यूमन रेटिंग होती है।
हम्म।
नासा ने तब किया जब कोलंबिया शटल यान वाला हादसा हुआ था, उसके बाद उन्होंने ह्यूमन रेटिंग स्टार्ट की कि जब हमारे इंसान जाएं, अब रॉकेट के ऊपर बैठा हुआ है, रॉकेट को रॉकेट को ये महसूस हो कि कहीं कुछ गड़बड़ है तो वो स्पेसक्राफ्ट में ऊपर बैठे हुए एस्ट्रोनॉट्स को बाहर इजेक्ट कर दे, वो छोड़ दे, बाहर निकाल दे उनको कि भैया हम फट जाएंगे, तुम सेफ रहो।
हम्म। हम्म। इंसान बैठा रहे हैं। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। सेफ़ रहो।
तो इसको ह्यूमन रेटेड रॉकेट बोलते हैं।
कहते हैं।
हाँ,
तब भा, मतलब भारत भी उसी दिशा में काम कर रहा है।
बढ़ रहा है, कुछ सक्सेसफुल सक्सेसफुल होता हुआ दिख रहा है।
बढ़ रहा है। अब जब ये लॉन्च होता है, जो ये हीट निकलती है, उसके बाद लॉन्चिंग पैड का क्या हाल होता है?
जी हाँ।
जल के खाक हो जाता है या दोबारा इस्तेमाल करने लायक रहता है वो? क्या होता है? क्योंकि हम देखते हैं लॉन्चिंग पैड पर जब इसको ले जाया जाता है सबको इंटीग्रेट करके एक साथ, उसके बाद की तस्वीर किसी ने नहीं देखी कि लॉन्चिंग के बाद की तस्वीर क्या है लॉन्चिंग पैड की।
हम्म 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 हम्म। असल में फर्स्ट और सेकंड लॉन्च पैड दोनों जो है वो लॉन्च पैड एक मोबाइल व्हीकल है पूरा, बहुत बड़ा, मतलब उसकी हाइट करीब चार से पाँच मंजिले की है।
हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
रीइंफोर्स्ड मेटल होता है।
हम्म।
मेटल में क्या मटेरियल यूज़ किया है इसका खुलासा कभी इसरो ने भी नहीं किया, और जिस कंपनी ने बनाया, गवर्नमेंट की एजेंसी है, झारखंड की राजधानी रांची में मेकॉन, उसी ने बनाया है।
हम्म। मेकॉन। हम्म।
तो वो असेंबलिंग यूनिट में रहता है, वहाँ से निकल के आता है धीमे धीमे लॉन्च पैड पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो मेटल इतना खास होता है कि वो जहाँ पे रखा जाता है वहाँ नीचे गड्ढे होते हैं, और गड्ढों में जब यहाँ से आग निकली, इधर से पानी का फोर्स फेंक, पानी की बौछार डाली जाती है ताकि उस आग से नुकसान नीचे नहीं हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
आग के साथ पानी की बौछार उतनी ही गति में आती है, सेम।
सेम।
इसलिए जब कभी आप लॉन्च देखेंगे तो जब पहली लॉन्चिंग की फ्लेम नीचे गिरती है तो नीचे से ना पानी तेजी से निकलता है, धुआं नहीं निकलता।
हम्म। हाँ हाँ।
पहले पानी निकलता है फिर धुआं निकलता है।
अच्छा।
वो मतलब आपको वीडियो जो है ना उसको स्लो मो स्लो मोशन में ले जाके देखना पड़ेगा, रोक रोक के, तब आपको वो दिखेगा कि नीचे से पानी बहुत तेज़ी से ऊपर आता है और फिर बाद में धुआं निकलता है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
तो एक तो वो उसकी कूलेंट का काम कर रहा है, मेटल ठीक रहता है।
ठीक है। हाँ।
थोड़ा बहुत मेंटेनेंस जो है वो वहाँ पे जो इंजीनियर्स हैं वो कर देते हैं, और मौके मौके पे साल में एक बार, दो बार या तीन साल में मेकॉन से लोग जाते हैं रांची से और वो उसको ठीक करते हैं, मेंटेन करते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक करते हैं। मतलब एक बार जो हमारा जो लॉन्चिंग पैड है वो उसका हम इस्तेमाल बार बार करते हैं, और क्योंकि ये मोबाइल है तो हमारे लिए इजी है उसको कहीं भी ले जाना ले आना।
हाँ हाँ, वो असेंबलिंग यूनिट पे ला करके वहाँ उसकी जांच पड़ताल कर लेते हैं, उसको ठीक कर देते हैं, मेंटेन कर देते हैं।
हाँ हाँ।
क्योंकि इतना हीट बर्दाश्त करने के लिए जो मेटल चाहिए वो कोई एक मेटल नहीं होगा, उसमें कई मेटल्स का मिक्सअप, हाँ वो मिश्रण होगा, तभी वो इतनी हीट बर्दाश्त कर सकता है।
हाँ। मिश्रण होगा।
और उसको पिघले नहीं, क्योंकि वो थोड़ी देर के लिए, अब जैसे अभी जो स्टारशिप लॉन्च हुआ था नासा वाला, एस एल एस स्टारशिप कह रहा हूँ, सॉरी, एस एल एस जो लॉन्च हुआ था, उसका जो लॉन्च पैड था उन्होंने खंभे पे बनाया था स्टूल, जैसे हमारे पुराने ज़माने के स्टूल नहीं होते लकड़ी के तीन पाए वाले, इन्होंने छः सात पाए का एक स्टूल बनाया था कंक्रीट का, ऊंचा सा, उसमें बीच में गैप था, नीचे गड्ढा बनाया हुआ था।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन उन्होंने ये पानी वाला अरेंजमेंट जो है ना वो ढंग से शायद किया नहीं। और एस एल एस जब दुनिया का सबसे बड़ा रॉकेट है वो टेक ऑफ करता है तो आ, उस जगह पे 20 से 25 फीट गहरा गड्ढा हो जाता है, गड्ढा वो फ्लेम से, फ्लेम की स्पीड से पूरा कंक्रीट टूट गया।
हम्म। बहुत तेज फ्लेम निकलते हैं। हम्म।
आसपास के इलाके में जो कैमराज लगाए गए थे रिकॉर्डिंग के लिए वो जल गए, और दुनिया की कोई ऐसी न्यूज़ एजेंसी का कैमरा नहीं था जो नहीं जला हो। एस, जो एस्ट्रो फोटोग्राफी करते हैं, जो इस तरह के चीज़ों की फोटोग्राफी, उनके कैमरे जल गए, और जो मतलब काफ़ी दूरी पे मौजूद थे, 200, 300, 400 मीटर, 500 मीटर, हाँ वो इतनी दूर मौजूद थे, उसके बावजूद जल गए, इतना हीट जनरेट हुआ।
हाँ हाँ। हाँ बहुत पास होना तो संभव ही नहीं है ना।
तो आ, किस्मत अच्छी है कि हमारे यहाँ
इस
धातु धातु के साथ आ, हमारा जो सांस्कृतिक जोड़ है वो बहुत पुराना है।
हाँ मेटलर्जी में हम वैसे भी एक्सपर्ट रहे हैं तो तो उसका फायदा यहाँ पर होता है।
एग्जैक्टली, तो वो उसका फ़ायदा है।
तो मतलब बाकी मिशनों से जो है भारत भारत का जो मिशन है वो सस्ता भी होता है, टिकाऊ भी है, और शायद इसीलिए हम जिक्र कर रहे हैं कि भारत में सबसे ज़्यादा कमर्शियल जो सैटेलाइट्स लॉन्च भारत करता है वो इसीलिए करता है।
हाँ। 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 हाँ।
अब एक आखिरी सवाल कंक्लूड करते हुए, कि बाकी क्योंकि हम स्पेस की बात कर रहे थे और पूरे विश्व की बात कर रहे थे, भारत कैसे सब कुछ बदल रहा है? क्योंकि स्पेस की पूरी दुनिया स्पेस की तरफ जा रही है, क्योंकि सब सबको लग रहा है कि एक जो नई दुनिया है जो हमने एक्सप्लोर नहीं की है वो वो है अंतरिक्ष। तो वहाँ पर भारत कैसा रोल आगे आने वाले वक्त में प्ले करने वाला है? क्योंकि इसको लेकर बहुत ज़्यादा आप देखिए अमेरिका के वो एलॉन मस्क हों या फिर जेफ बेजोस की जो कंपनी है वो हो, सब लोग काम कर रहे हैं, नासा काम कर रही है।
हम्म। हम्म।
तो इसरो कैसा रोल प्ले करने वाला आगे?
देखिए, इसरो का शुरू से जब से वो बना है 1969 से, उसका मोटिव ही यही रहा है कि हमें पहले देश की सेवा करनी है, देश के लोगों की भलाई के लिए काम करना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनको पहला आप अगर ध्यान दें तो जो सैटेलाइट था वो खेती बाड़ी को सपोर्ट करने के लिए था, खेती किसानी को, कि हमारी फसलें सही हों।
हम्म। हम्म। सही है।
फिर उन्होंने लॉन्च किया कि अब अर्बन डेवलपमेंट करना है तो चलो अर्थ मैपिंग पे फोकस किया।
हम्म।
धीरे धीरे सिक्योरिटी को लेके मामला आया तो
बेहतर फोटोग्राफी हो,
बेहतर फोटोग्राफी और अलग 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 जो फ्रीक्वेंसी के ट्रांसपॉन्डर्स होते हैं उनके साथ उन्होंने सैटेलाइट लॉन्च किए।
सर्विलेंस के लिए। हाँ हाँ।
बीच में प्रतिष्ठा और सम्मान को बताने और अपना ये बताने के लिए कि हम हैं, इंदिरा गांधी के समय में कैप्टन राकेश शर्मा गए।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि इसरो पहले मून मिशन नहीं भेज सकता था या एस्ट्रोनॉट्स को वहाँ नहीं भेज सकता था।
हम्म।
ज़रूरत ये थी कि हम पहले खुद को खड़ा कर लें।
हम्म।
आप देखिए ना, हमसे करीब सात से आठ साल पहले पाकिस्तान की स्पेस एजेंसी शुरू हुई थी, लेकिन आज तक उनके खाते में सिर्फ पाँच लॉन्चिंग है, जिसमें से तीन चाइना ने करवाई है।
हम्म। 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 अब आगे भी वही कराएगा।
आगे भी वही करवाएगा उनके, वो तो उनके उनके हाँ
हाँ। छः सौ करोड़ कहाँ से लगाएंगे अगर मान लीजिए इकोनॉमी के लिहाज से बात करें तो हम।
हाँ उनके बस का भी नहीं है। इसरो कहाँ से कहाँ पहुँच चुका है।
अरे आपने वो बयान देखा कि हम क्यों चांद पे जा रहे हैं, चांद तो घर से ही दिख जाता है।
किसका? दिखता तो है। हाँ, वो पूर्व पाक मंत्री हैं कोई, वो पिछली बार भी उन्होंने ऐसा ही कुछ बेहुदा सा बयान दिया था। मुद्दा ये है कि इसरो अब स्पेस जो एक्सप्लोरेशन का काम है, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट का जो काम है, उसमें अब आ रहा है, क्योंकि अब हमारे पास इतने सैटेलाइट्स हैं कि हम लोगों को जीपीएस पर रास्ता दिखा सकें, हम लोगों को फ़ोन पे बात करवा सकते हैं, हम ओला उबर और स्विगी जोमेटो से खाना ऑर्डर कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आप आप सोचिए ना, 10 से 15 साल पहले आपको कोई भी कंटेंट भेजने के लिए फैक्स करना होता था, आज ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म। आज से पाँच साल पहले आप देखिएगा तो बड़ा मुश्किल था किसी को भेजना।
चिट्ठी पत्री का ज़माना ख़त्म है, वॉकमैन ख़त्म है, ये सारी चीज़ें ख़त्म कैसे हुई?
खत्म है। हम्म।
दुनिया को लगता है कि जो कुछ है वो धरती पे जो चल रही है ना चीज़ें, जो देश को गवर्न करती हैं, वो ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ज़रूरी सब कुछ विज्ञान से जुड़ा हुआ है।
हम्म।
आप घर में देख लो तो होम साइंस है, पॉलिटिक्स में देख लो पॉलिटिकल साइंस है, साइंस सब जगह है।
हम्म। हम्म।
और ये सिर्फ साइंस है जिसकी वजह से सैटेलाइट्स ऊपर हैं, जिनकी वजह से आप आज इतना सब कुछ कर पा रहे हैं। हम यहाँ बैठ करके ये शो कर पा रहे हैं, ये टीवी चल रही है, नहीं तो हम ये कर भी नहीं पाते।
देख बात हाँ। हम्म। हम्म।
ये ज़रूरी है। सर्जिकल स्ट्राइक में इसरो ने मदद की,
हम्म। बिल्कुल भी।
ऑफिशियली बोलेंगे नहीं, लेकिन की।
हम्म। हम्म।
चाइना ने जब बॉर्डर पे घुसपैठ करने की कोशिश की, तब हमारे निगरानी सैटेलाइट्स ऊपर थे, उनकी हालत ख़राब हुई।
बिल्कुल। हम्म।
फ्लड आता है केदारनाथ में, सबसे पहले हमारे सैटेलाइट्स वहाँ फोकस्ड होते हैं, मदद कैसे की जाए, रास्ता कैसे निकाला जाए।
हम्म।
कोई शहर का डेवलपमेंट है, कहीं से कोई रेल लाइन निकालनी है, मैपिंग वहाँ से की जाती है। इसके अलावा आपका पूरा का पूरा communication system, transportation system satellites की वजह से चल रहा है।
हम्म।
ये इसरो के सैटेलाइट्स है। पिछले 2014 से लेकर अब तक नौ सैटेलाइट्स ऐसे छोड़े गए हैं जो मैपिंग भी कर रहे हैं और देश की सुरक्षा एजेंसियों को भी मदद कर रहे हैं।
हम्म। सर्विलेंस में भी।
तो ये फ्यूचर जो है, अब India जो है, इसरो जो है, वो human space exploration, human space flights और दूसरे ग्रहों की जांच पड़ताल के लिए अब आगे बढ़ेगा। अभी जो ये प्रोपल्सन मॉड्यूल जा रहा है, इसमें एक यंत्र ऐसे कह रहे हैं, अभी हालांकि उसकी पुख्ता जानकारी नहीं मिली है, लेकिन उसमें कह रहे हैं कि एक यंत्र प्रोपल्सन मॉड्यूल में लगा है जो सुदूर अंतरिक्ष की गहराइयों में झांकेगा, तो वो नए ग्रहों की खोज करेगा, साथ ही वो अर्थ के एटमॉस्फेयर की भी जांच पड़ताल करेगा।
हम्म। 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 जांच पड़ताल करेगा। तो ये सब कुछ आगे आने वाले वक्त में भारत करेगा और उम्मीद है कि Chandrayaan-3 की अच्छी और सॉफ्ट लैंडिंग हो, क्योंकि हम सबकी जो है निगाहें उसी पर है और सबको इंतज़ार है उस दिन का कि जब Chandrayaan-3 का जो की जो सॉफ्ट लैंडिंग होनी है वो हो।
हाँ होगा, एकदम होगी। हाँ,
बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए।
thank you.